अजकल तो सारी परंपराएं मनमुखी हो गई है महाराच मारक सोई जाक हैं जो भावा अकथावाचक सोई जो गाल बजावा चाहे जो बोल देओ कोई पुछने वाला भी नहीं है अभी मैं संतों के दर्शन में आज गया था क्या महापुरुशों ने तीन जगह तीन बात बताई आनन्द आ गया साथ संतरा मंदिर में सरकार ने का कब सुनाओगे हमने का सरकार जब आग्या होगी कहां सुनाओगे हमने का यहीं दर्वार में सुनाएंगे बोले अब तो बड़े बड़े टंडीला हो गए लोग जहां तहां कर रहे हमने का सरकार हम तो यहीं करेंगे हम कहीं नहीं करेंगे तो अगले साल पचास वर्ष हो रहा है कुछ जबापू है उसके बाद की सेवा बालक को मिली है अब ठाकुर जी की जो इच्छा होगी देखा जाएगा क्योंकि हम भी पचास के हो जाएंगे तो दक्षिणा बंद कर देंगे तो जहां मन करेगा वहां करेंगे अभी तो दक्षिणा ले रहा हूं चकाचक अब कोई उसमें समझाता नहीं तो कैसे संसार चलेगा चलाना पड़ेगा न मेरी आप से परार्थना है भगवान ने हमको आपको क्या मशीनरी दी है इसलिए इस मानो रूपी मशीनरी को प्राप्त करके संसार में व्यवहार करिए और केवल भगवान का भजन करिए यही सत्य है बाबा कहते है कथा सुनकर मंदिर जाकर तिर्थे आत्रा से लवट कर वैरागी न बनिये इस्थिर वैराग्य धारण करें कैसे संसार में तो हैं तो हाथ पाँ चलाएंगे तभी न पाएंगे बड़िया बड़िया खाएंगे बड़िया बड़िया पेनेंगे बड़िया बड़िया गयना धारण करेंगे परन्तो ये निसार है इसमेसार नहीं सुगरीव जीवाला बैराग अच्छा नहीं सुगरीव को जब भगवान का परिचे मिल गया तो पहले तो कह रहा था कि हमारा हर लिने से सरबस हुआ रुनारी और जब भगवान के दिव्यत्व का दर्शनवा तो कहता है सुख संपति परिवार बढ़ाई सब करी हूँ सब करी हूँ सब परिहरी करी हूँ सिवकाई दस मिनिट में इस आदमी का स्टेट्मेंट बदल गया माहराज ऐसा होता है क्या इसको कहते हैं सत्संगी समसानी इविश्य पानी और मरघटिया वईराग्य मरघट पर पहुचे चिता जल रही है अब संसार में कुछ रहा नहीं ये भी उतार कर उची में डाल दो करोग क्या जैसे पीट पीछे भई पिर वई ये वईराग्य हम धारण न करें हमारा वईराग्य ज्यानमार की हो संसार में रहते हुए भी मन को कहां रमाना है भगवान के भजन में रमाना है देखो आप संसार में रहे बीना काम चलता नहीं रहने पड़ेगा न परिवार है वेवार है करना पड़ेगा न उसके बिना काम नहीं चलना और वो मूल नहीं है मूल तो भजन है तो कैसे चलेगा अतो व्यवहार भर का संसार में रहना है उसके परश्चाद भगवान के साथ में रहना व्यवहार भर का समय उधर जाए सेश्त परमात्मा में रहना है सुग्रीव जी ने जब कहा सब परिहरी करिहों से वकाई ये सब राम भगतिमे के बाधक कहे संत तब पद अवराधक भगवान ने कहा सखा कहते हो सत्य तो यही है लेकिन मैं भी तो कुछ कहा आया उसका क्या हो होगा बस हमारा स्वार्थ इतना न हो कि जो नहीं है वो भी हम किसी से कह दे हमारा व्यक्तिकत स्वार्थ इस श्रेणी का न हो जाए ताड़ बराबर की गिरे तो हमारा ही घर दब के रह जाए हमारा जीवन मनुष्य का जीवन भगत का जीवन अरे हम भगवान के अनन्य हैं भगवान के प्रिय है भगवान के लाडले है तो हमको ये प्रियता बनी रहे भाव बना रहे ऐसा प्रयास करना